हे एवरीवन, आज हम कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, मनुष्य की अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। तो ये एक एजुकेशन की डेफिनेशन है, तो ये किसने दी है? तो ये दी है विवेकानंद जी ने, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टू है, शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक तथा प्रौढ़ के शरीर तथा मन आत्मा से, ये सब अगर आएगा ना, शरीर मन आत्मा, तो इसका जो आंसर है वो डी ही होगा, ऐसे समझ जाना, ठीक है। इन्होंने थ्री एच भी दिए हैं, तो वो थ्री एच क्या है वो आप लोग मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, तो यह किसने कहा था? तो यह कहा था ड्यूवी ने, ठीक है। द्विध्रुवीय प्रक्रिया किसने कहा था वो आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा फोर है, निरौपचारिक शिक्षा एक सुविधाजनक स्थान, समय, विद्यार्थियों के मानसिक स्तर और मनोवैज्ञानिक वृद्धि को ध्यान में रखकर प्रदान की जाती है, यह कथन किसका है? तो इससे पहले आप लोग मैंने वीडियो डाली हुई है फ्यूचर टीचर वाले प्लेलिस्ट पे, उनमें मैंने डिफरेंस किया है फॉर्मल, इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल, ठीक है। नॉन फॉर्मल मतलब निरौपचारिक शिक्षा, औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक तीनों में। तो ये प्लीज़ आप लोग डिफरेंस चेक कर लेना ताकि आपको और चीज़ें क्लियर हो जाएँ। तो इसका जो आंसर है क्वेश्चन फोर का वो है जे महंत, जे महंत ने ये बात कही थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, केवल पुस्तकीय ज्ञान से कार्य नहीं चलेगा कि हम बच्चों को सिर्फ बुकिश नॉलेज दें तो उससे काम नहीं चलेगा, हमें ऐसी शिक्षा की आवश्यकता है जिसमें कोई व्यक्ति अपने पैरों पर खड़ा हो सके। तो यह किसने कहा था? तो यह कहा था विवेकानंद जी ने। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, शिक्षा का कार्य असहाय प्राणी के विकास में सहायता पहुंचाना है जिससे वह सुखी, नैतिक, कुशल मानव बन सके। तो यह कथन किसका है? तो यह कहा था जॉन डीवी ने, ठीक है। उसके बाद हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन, शिक्षा की मनुष्य की जन्मजात प्रवृत्तियों का स्वाभाविक, सर्वांगीण और प्रगतिशील विकास है। जो शिक्षा है वो मनुष्य की जन्मजात प्रवृत्तियों का स्वाभाविक, सर्वांगीण और प्रगतिशील विकास है। तो यह किसने कहा था? तो ये कहा था पेस्टोलॉजी ने, और बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, बार बार पेपर में पूछी जाती है, ठीक है। तो आप इसे अच्छे से करके जाइएगा। उसके बाद हमारा है question number eight. Question number eight है, समस्त शिक्षा का सच्चा उद्देश्य व्यक्तित्व के आदर्श की पूर्ण प्राप्ति है, यह आदर्श संतुलित व्यक्तित्व है। तो यह कथन किसका था? तो यह कथन दिया था फ्रेडरिक ट्रेसी ने, ठीक है। यहाँ पर कुछ कथन है, वो जो डेफिनेशंस दी है, तो ये आपको याद करनी है और ध्यान देना है। उसके बाद हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय एकता और राष्ट्रीय मेल का आधार है राष्ट्रीय अनुशासन। तो यह किसने कहा था? तो यह कहा था डॉक्टर राधा कृष्णन ने, ठीक है। उसके बाद हमारा है, शिक्षा इतनी व्यापक होनी चाहिए जितना कि मानव, उसमें जो भी शक्तियां हैं शिक्षा को उन्हें पोषित और प्रदर्शित करना चाहिए। तो यह कथन किसका है? तो ये इमरसन ने कहा था।
उसके बाद है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन, तुमको कार्य के सभी क्षेत्रों का व्यवहारिक ज्ञान प्राप्त करना आवश्यक है। सिद्धांतों के ढेरों के ढेरों से राष्ट्र का नाश हो रहा है। तो यह कथन किसका है? तो यह कथन है स्वामी विवेकानंद जी का, ठीक है। उसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, बीचर ने कहा कि सभी सफल कार्यों का आधार, तो बीचर ने क्या कहा है कि सभी सफल कार्यों का आधार क्या है? तो नैतिकता। थर्टीन्थ है, राष्ट्रीय एकता के प्रश्न में जीवन के प्रत्येक वस्तु आ जाती है। राष्ट्रीय एकता के प्रश्न की जब बात होती है तो उसमें जीवन की प्रत्येक वस्तु आ जाती है। शिक्षा का स्थान इन सब में ऊपर है। तो यह कथन किसका है? तो यह कथन है पंडित नेहरू जी का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, शिक्षा क्या करती है? संस्कृति का संरक्षण, संस्कृति का हस्तांतरण, संस्कृति का विकास। तो ये तीनों ही कार्य करती है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी। उसके बाद है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, राष्ट्र सॉरी शिक्षा के चरित्र विकास के उद्देश्य के समर्थक है। तो शिक्षा के चरित्र विकास के समर्थक कौन है? तो वो महात्मा गांधी भी है, हर्बर्ट भी है, राधा कृष्णन भी है। तो option D is correct answer. Question number sixteen है हमारा, ज्ञानार्जन का अर्थ है। तो ज्ञानार्जन का अर्थ क्या है? सिर्फ हम ज्ञान अर्ज कर रहे हैं तो शारीरिक परीक्षण तो होगा नहीं, संवेगात्मक भी नहीं होगा, सामाजिक भी नहीं होगा, तो बौद्धिक परीक्षण इसका करेक्ट आंसर है जो हमारा माइंड से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवनटीन है, शिक्षा के व्यक्तिगत उद्देश्य का क्या अर्थ है? अगर व्यक्तिगत उद्देश्य की बात करें तो इसका ये है कि अपनी शक्ति और योग्यता और क्षमताओं का विकास करना। अगर व्यक्तिगत उद्देश्य है तो बच्चा अपने हिसाब से उसकी जो शक्तियाँ हैं, उसकी जो एबिलिटी है, उसी के हिसाब से उसका विकास करना, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की, सामाजिक उद्देश्य का क्या अर्थ है? यहाँ पर बात हो रही है कि सामाजिक उद्देश्य का क्या अर्थ है। तो सामाजिक उद्देश्य सामाजिकता और नागरिकता की भावना का विकास करना, सामाजिक समारोह में भाग लेने में रुचि पैदा करना नहीं, सामाजिक लेख लिखने की योग्यता। सामाजिक उद्देश्य का मतलब क्या होता है? सामाजिकता और नागरिकता की भावना विकसित करना, ठीक है। तो इसका ऑप्शन है एटीन का ए हो जाएगा, ठीक है। अपने समाज और राष्ट्र को ही सर्वोपरि समझना, ठीक है, बट अगर हम ऑप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो मुझे लगता है कि सामाजिकता और नागरिकता की भावना के उनके अंदर सामाजिकता की भावना है, तो ये हमारा सामाजिकता का उद्देश्य हो सकता है, उसका अर्थ हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा नाइनटीन है, शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली डैश की ओर संकेत करती है। तो ये किसकी ओर संकेत करते हैं? मूल्यांकन प्रक्रिया सिर्फ पाठ्यक्रम ये तो नहीं है, है ना। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा कि विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम। तो पाठ्यक्रम का पाठ्यचर्या या पाठ्यक्रम का मतलब यही होता है, दोनों में डिफरेंस होता है पाठ्यचर्या और पाठ्यक्रम में, बट यहाँ पर जो पाठ्यचर्या है वो पाठ्यक्रम के फॉर्म में यूज़ हुई है। तो जो भी बच्चे के अनुभवों से मिलते हैं वो सब हमारे पाठ्यक्रम करिकुलम में होता है, ठीक है। तो option A is correct answer. Question number हमारा जो ट्वेंटी है, तो इन्होंने ट्वेंटी में पूछा है कि निचली कक्षाओं में शिक्षण की, निचली कक्षाओं यहाँ पर प्राइमरी की बात हो रही है, ठीक है। खेल पद्धति का मूल रूप से खेल पद्धति किस पर आधारित है? तो विकास एवं वृद्धि के, ठीक है, विकास जो बच्चा बढ़ रहा है वृद्धि, तो उसमें किस किस वृद्धि हो रही है, ठीक है, तो ये इसका आंसर है सेकंड। ट्वेंटी वन का है, आकलन को उपयोगी और रोचक प्रक्रिया बनाने के लिए डैश के प्रति हमें सचेत होना चाहिए। तो जो करिकुलर और नॉन करिकुलर, जो करिकुलर और को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती है उसमें सीखने के बारे में, तो यही है जो हमारा इसका ऑप्शन है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है, ये बी वाला सही है। उसके बाद हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता पिता को डैश की भूमिका निभानी चाहिए। तो कैसी भूमिका निभानी चाहिए मम्मी पापा को अगर बच्चा लर्निंग कर रहा है, सीख रहा है, तो अग्रोन्मुखी मतलब बिल्कुल आगे होना चाहिए उनको इस चीज़ में। ट्वेंटी थ्री है, शिक्षार्थी जो पहले सीख चुके हैं उनकी पुनरावृत्ति और प्रत्यास्मरण में शिक्षार्थियों को मदद करना महत्वपूर्ण है कि बच्चा जो सीख चुका है उसका रिविजन और उसको दोबारा याद करवाना क्यों महत्वपूर्ण है, बताइए। तो इसका जो आंसर है वो है बी, क्योंकि नई जानकारी को पूर्व जानकारी से जोड़ना सीखने में समृद्ध बनाता है, ठीक है। अगर हम कोई नई जानकारी और पुराने को बार बार रिवाइज करेंगे तो वो उससे कनेक्ट करने में उसको एक आ, सही रहेगा, ठीक है, और वो फिर हमें हर हर सब्जेक्ट में इवन लाइफ में भी काम आएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से और केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है, सिर्फ हमें ऑब्जर्वेशन के ऑब्जर्विंग जो बिहेवियर है उस पर आधारित है, तो वो संबंध किससे, जो सिद्धांत है वो किससे संबंधित है, तो उसका जो आंसर है वो है सी, व्यवहारवादी से, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियाँ रह जाती है उनके निदान के बाद क्या होना चाहिए, तो निदान के बाद हमेशा क्या होता है, उपचार होता है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो है ए। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की बात करें, निम्नलिखित में से किस है, निम्नलिखित में से किस कथन को सीखने के लक्षण के रूप में नहीं माना जा सकता। यहाँ पे नहीं की बात हो रही है, तो सीखने की प्रक्रिया है जो व्यवहार में मध्यस्थता करती है, तो ये सही है। और सेकंड वाला भी सही है जो हमारे एक्सपीरियंस में घटित होती है। तीसरा है वो इसका ऑप्शन करेक्ट है कि व्यवहार का अध्ययन सीखना है, कि हम सिर्फ अगर बिहेवियर का अध्ययन कर रहे हैं तो it doesn't mean कि हम सीख रहे हैं, तो ये इसका जो लक्षण नहीं है सीखने का, ठीक है। और अनधिगम यानी कि जब हम कुछ नहीं सीख रहे हैं तो हम अपने कुछ प्रीवियस एक्सपीरियंस से भी सीखते हैं ना, तो अनधिगम भी एक सीखने का हिस्सा है। तो option C is correct answer. Question number twenty seven है, शिक्षार्थियों का आत्मनियमन डैश की ओर संकेत करता है। तो आत्मनियमन किसकी ओर संकेत करता है, अपने सीखने का स्वयं पर्यवेक्षण करने की उनकी योग्यता कि हम जो भी कुछ सीख रहे हैं, बच्चे जो भी कुछ सीख रहे हैं उसको वो खुद ऑब्जर्व कर पा रहा है, उसको एनालिस कर पा रहा है, निरीक्षण कर पा रहा है, ये उसके अंदर एबिलिटी है, तो उसको हम क्या कहेंगे, आत्मनियमन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, छोटे शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पठन कठिनाई का नहीं है, कि पढ़ने में कठिनाई का लक्षण नहीं है। वर्ण और शब्दों की पहचान में कठिनाई, ये तो होगा। पठन गति और प्रभाव में कठिनाई, तो पठन कठिनाई ये देखते हैं अभी। शब्दों और विचारों को समझने में कठिनाई, सुसंगत वर्तनी में कठिनाई, तो इसका जो ऑप्शन है वो है ट्वेंटी एट का बी। यहाँ पर इन्होंने बोला है, एक बार समझ समझिए आप लोग कि जो छोटे बच्चे होते हैं कौन सा लक्षण पठन कठिनाई का नहीं है कि पढ़ने में उनको कठिनाई आ रही है। तो देखो अगर बच्चा वर्ण शब्द की पहचान नहीं कर पा रहा तो वो कठिनाई आ रही है, शब्द और विचारों को नहीं समझ पा रहा तो भी कठिनाई आ रही है, सुसंगत मतलब उसको स्पेलिंग भी ठीक से नहीं बोल पा रहा तो कठिनाई। पठन गति, क्योंकि छोटा बच्चा है वो गति उसकी धीमी रहती है, प्रभाव कम होता है, जैसे हम पूरा सुर लय ताल के साथ वो चीज़ उसके अंदर नहीं होती है, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उसके बाद है ट्वेंटी नाइन, क्रिस्टीना अपनी कक्षा को क्षेत्र भ्रमण पर ले जाना चाहती है, ठीक है, वो एक लोकल टूर पर लेकर जाना चाहती है और वापस आने पर अपने विद्यार्थियों के साथ जो भी वो भ्रमण कर कर आई है उस पर चर्चा करती है। तो यह सीखने की किस ओर संकेत करता है, तो सीखने का आकलन, ठीक है, कि मतलब जो बच्चे ने जो भी सीख कर आए हैं उसका वो आकलन कर रही है, ठीक है, उसका असेसमेंट कर रही है, तो इसका हो जाएगा कि assessment of learning. Question number thirty है, बाल संसद का निर्माण एवं संचालन से बालकों में किस प्रकार के गुण विकसित होते हैं। अगर हम बाल संसद का निर्माण करते हैं और उसका संचालन भी करते हैं, ठीक है, उसका जो क्रियान्वयन होता है तो उसमें वो बालकों में किस प्रकार के जो गुण हैं वो विकसित होंगे, यहाँ पर ये पूछा गया है। तो जो थर्टी क्वेश्चन है इसका आंसर हो जाएगा हमारा डी, शिक्षार्थियों को लोकतांत्रिक मूल्यों का प्रशिक्षण प्राप्त हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, किंडरगार्टन शिक्षण पद्धति के जन्मदाता कौन थे? तो इसका आंसर है डी, ये मैंने करवाया भी था पिछली वीडियो में। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, बाल विकास क्या है? ठीक है, जो चाइल्ड डेवलपमेंट है वो एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास, ग्रोथ एक टाइम के लिए रुक जाती है, बट जो हमारा डेवलपमेंट है, जो विकास है, वो हमेशा क्या होता है, हमेशा वो चलता रहता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है हमारा, बाल मनोविज्ञान के स्थान पर प्रयुक्त होने वाला शब्द है। तो बाल मनोविज्ञान के स्थान पर हम लोग क्या यूज़ करते हैं, बाल विकास। सीखना विकास की प्रक्रिया है, यह किसने कहा था? तो यह कहा था वुडवर्थ ने। और क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है जो कि हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, किसका मत है सभी विकास एक ही दिशा में, जो सभी का विकास है वो एक ही दिशा में होता है? तो यह कहा था जीन पियाजे ने। होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। अगर हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना, और नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you.